तो पिछले दिनों uttarpradesh के कानपुर से एक खबर आई थी जिसमें नौकरी का झांसा देकर एक युवक को बंधक बनाया जाता है। उस युवक का नाम सुरेश मांझी था। उसे अंधा और अपाहिज करके भीख मंगवाया जाता है। अब इस कुकृत्य को करने वाले मां और बेटे की जोड़ी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। जो आरोपी उसका नाम राज नागर बताया जा रहा है, उसकी मां के साथ उसे गिरफ्तार कर लिया है। दोनों से पुलिस जो है वो पूछताछ कर रही है। वहीं सुरेश को बेचने वाला मछरिया निवासी विजय अभी भी फरार है। पुलिस की तीन टीमें उसकी तलाश में लगाई गई है। नौबस्ता निवासी सुरेश को छह महीने पहले मछरिया निवासी विजय ने नौकरी लगवाने का झांसा दिया था। उसे घर से ले जाया जाता है और एक घर में बंधक बना लिया गया। पीट पीट कर उसके हाथ पैर तोड़ दिए गए थे, केमिकल डालकर अंधा कर दिया गया था। उसके बाद दिल्ली ले जाकर बेच दिया गया। वहां उससे भीख मंगवाया जाता है। तबीयत बिगड़ने पर उसे वापस कानपुर छोड़ दिया गया। तो ये वही मां और बेटे हैं जिन्होंने इस पूरे कुकर्म को अंजाम दिया था। सबसे पहले उस शख्स को नौकरी दिलवाने के नाम पर ले आया जाता है, उसके बाद पिटाई करके उसके हाथ पैर तोड़ दिए जाते हैं और जो बची खुची कसर होती है वो आंखों में केमिकल डालकर पूरी कर दी जाती है। कुल मिलाकर युवक को अपाहिज बना दिया जाता है और महज पच्चीस हजार रुपयों के लिए इस युवक की जिंदगी बर्बाद कर दी जाती है और भीख मंगवाने के लिए बीच सड़क पर बिठा दिया जाता है।